रभी पुस्तक पुस्तक प्रदेश के साथ उपस्तितु हूँ पुस्तक प्रदेश संस्मरात्म कहानियों का संग्रह इनमें कहानिया भी है और संस्मरण भी है वे संस्मराणड जो कहानी के रूप में है आला कि ज्यादा कहानिया ही है संस्मराणड का हिस्सा केवण बहुत संछिप सा है इबार रभी ने अपने जीवन को जिस रूप में देखा बतोर-पत्रिकार-बतोर साहित्यकार जिस तरह के लोगों कि था है एक जिग्यासा है और वह प्रदेज है जिसको पुस्तक प्रदेश वा धिक्क हमारे कस्व के उनकी माहत्वकांश उनकी उखाण पचार और किस तरह से सामंति जक्रण में कुंठाएं पर पीड़क मानसिक्ता में बदल जाती हैं इनका भी उद्धरण इस कृति में है एक और खास बात इस कृति की है कि यह हिंदी साहित्य की संभौता है इकलोती ऐसी कृति है जिसमें करीब 500 साहित्य कृतियों के नाम आते हैं और इनमें इबार रभी के बच्पन की छवियां भी है और वे वास्तविक प्रात्र भी हैं जो कहानियों की मारफ़त उनके जिवन में आते हैं इबार रभी का जो मूल नाम है वो रविंद्र प्रसाद है खास्ती हुई नदी घोस्रापत्र लोगबाड और वर्सा में भीग कर ये उनके कहानी संग्रह से पहले आ चुके हैं धेर सारे सम्मान पा चुके हैं दलीत और आधिवासियों के बीच अच्छे खासे सक्री रहे इबार रभी की जो कहानियां इस संकलन में सामील हैं उसमें दाना पानी, पुस्तक प्रदेश, बिटन का ब्याह, हालां की, रात, और कैरम बोड वह मुझे जानता था खेल-खेल में कहानी संजीव कुमार ने भूमका लिखी और कहानियों की कहानी बार रब्वी ने खुद लिखा है जिसमें उन्होंने अपने दिल्ली प्रेस से जो उन्होंने शुरुआत की है अपने पत्रकारिता की लेखन की दुनिया से कैसे जुड़े, किस तरह से उनको वहां नौकरी मिली और उसके बाद वह अध्यापन में गए फिर वापस दिल्ली प्रेस से जुड़े और वहां काम करने के दवरान किस तरह से उनके जीवन में लोग मिले और उनके प्रभाव ने किस तरह से इबार रभी के कथाकार को गढ़ा चाहे वह नौभरत टाइम्स की उनकी यत्रा हो चाहे वह हरिपाल क्यागी के साथ उनकी राजवरी गार्डन और दूसरी जबहों पर मुलाकात हो इन सबकों उन्होंने खेल-खेल में कहानी जो संजीव कुमार ने लिखाया उसी को एक तरह से कहानियों की कहानी में बार रभी बिस्तार देती संजीव कुम भावित किया उनमें से कुछ कहानी के बारे में मैं अगर छोटी सी बात भी कहूं जैसे बिटन का ब्याह वाली कहानी है ऐसा हर किसी के साथ हमारे आपके सभी के परिवारों के साथ आपने देखा हो गया कि जिन लोगों के पास थोड़ा सा दिमात कम होता है लोग उसका मज पूरभी उत्तर प्रदेश में कहूत है बुरवा के मियाहर गाउंभर की सलहज इसका आशा यह है कि जो वेक्ति सीधा होता है जो थोड़ा कम बुद्धीका है उसके साथ लोग मजाग करते हैं और वह मजाग कई बार इतना अमानवी हो जाता है कि मनुष्चिता की सीमा को बिठ्टन के साथ भी ऐसा होता है उसकी शादी के नाम पर बोग क्सी मर्द को दुलह बना देते हैं और उस से कहते हैं कि तुम्हारी साथी हो जाएगी शादी हो जाएगी और लोग उसका मजाक उडाते हैं इसी तरह से इबार ब्रबी ने इन कथाओं को अपने जीवान मे देखा है और इस बात का वो बाकाइदा उल्यक करते हैं कि जो मार्मी के सितियां या जो मनुशुता को मैंने जिस रूप में गढ़ा है वह नायक या नायक कभी न कभी मेरे जीवन से गुझरें उनका कहना है कि पहला सोर्स जो है लेखक का, वह material वही होता है जो उसके अपने जीवन में गुजरा होता है, तो इन में ऐसी भी कहानिया है, जो कहानिया युवा सम्मंधूं को लेकर है, या युवा जुगुप्जा को लेकर हैं, कोई युवक अपने भावी को देखकर या उस परिवार के स्ट्री को देखकर उसके मंन में क्या भावाते हैं? किसी युवातं को छूने के बाद उसके मन में किस तरह की भावता उर्थे है है? यह सारी चीजें भी इस पुस्तक को एक खास अहमियत देती हैं, अगर आप ऐसी कहानिया पढ़ना चाहते हैं, जो कहानिया असी के दसक से 2023 तक पिछले चार दसकों के कालखंड को मध्यमवर्गी द्रिष्टिकोंड से जीवन में जो परिवर्थन हुए हैं, जिस तरह के को उबरे हैं, और जिस तरह से विकास के क्रम ने मनुश्यता को चुआ है, उसको देखना पर रखना समझना चाहते हैं, तो इस पुस्तक को खरीद कर पढ़ सकते हैं, वाम प्रकाशन ने इस पुस्तक को प्रकाशित किया है, मुल्ये 250 रुपए हैं, प्रिष्ट संख्या है 138, इस पुस्तक की खास बात ये भी है कि इबार रभी ने बाकाइदा उन संदर्व पुस्तकों का भी उल्ले किया है, जो कहानी पुस्तक प्रदेश में वरणित हैं, इसके बहाने आप हिंदी साहिती की स्रेस्ट कृतियों का नाम भी जान सकते हैं, और उनके लेखक को भी जान सकते हैं, उमीद है साहिती तक आया है एपिसोड आपको पसंद आया होगा, इस कारिक्रम में आपकी इस तरह की पुस्तकों की चर्चा चाहते हैं, इसके बारे में अपनी राय से हमें जरूर उगत कराएं, हमारी कोशिस होती है कि विविद विदाओं के पुस्तकों के झाली कराएं dobrा दो स्व segurança तरह झाली कर साहते हैं, झाली कर दो एक हैं अईधने एपकी आपकी पट्रेंगराफं के साहर रहते हैं